Hi friends, this is your very own dietitian Dr. Jyoti Chhabria. मेरा आज का टॉपिक diabetes पे है। Diabetes इंडिया में सबसे ज़्यादा प्रेवलेंट डिजीज़ है। डिजीज़ भी नहीं बोलूँगी, एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर बोल सकती हूँ। किसी को diabetes जब होता है, कोई पूछते हैं हमको कि मैडम हम डायबिटिक है, हम पहले बहुत मीठा खाते थे, शायद इसकी वजह से हो। एक्चुअली उसका कोई संबंध नहीं है। Diabetes इसलिए होता है क्योंकि एक हार्मोन है बॉडी में जिसको हम इंसुलिन बोलते हैं। अगर वो इंसुलिन सही मात्रा में बॉडी में प्रोड्यूस नहीं हो रहा है या बिल्कुल नहीं बन रहा है, और वो हार्मोन स्प्लीन में बनता है, लेकिन अगर उसका प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, इसलिए एक इंसान डायबिटिक कहलाता है। क्यों? क्योंकि जैसे हम प्रोसेस क्या है कि जैसे हम खाना खाते हैं, हमारा फूड शुगर में चेंज होता है और हमको एनर्जी मिलती है, लेकिन वो शुगर में चेंज होने के लिए और वो फूड को जलने के लिए एक हार्मोन का ज़रूरत है जिसको हम इंसुलिन बोलते हैं। तो उन लोगों में जिसमें इंसुलिन या तो नहीं बन रहा है काफ़ी मात्रा में, नॉर्मल मात्रा में, या तो बिल्कुल नहीं बनता है, वो डायबिटिक कैटेगरी में आते हैं। आजकल हम बहुत सुनते हैं डायबिटीज़ रिवर्सल के बारे में। अगर शुगर्स नॉर्मल रहें, अभी जैसे फास्टिंग शुगर्स नॉर्मली 120 उसका कट ऑफ है, अगर शुगर्स नॉर्मल रहे 100 या 100 के बिलो, तो एक इंसान एज गुड एज एनीवन जिसको diabetes नहीं है अपना जीवन व्यतीत कर सकता है। थोड़ा लाइफस्टाइल चेंजेस करेक्शन से, थोड़ा अपना डाइट हैंडल करने से, थोड़ा एक्सरसाइज करने पे और शुगर्स मेंटेन करने पे एक कोई भी इंसान एक लाइफ लॉन्ग एक almost like a like a diabetic free person रह सकता है। एक चीज़ समझना ज़रूरी है कि डायबिटीज़, थायराइड और पॉलीसिस्टिक ओवरीज जो यंग बच्ची बच्चियों में हो रहा है, आजकल इतना पिकअप हो रहा है, वो, वो तीनों कनेक्टेड है और एक है तो दूसरा होने का संभावना है, दूसरा है तो तीसरा होने का संभावना है। अभी पॉइंट ये है कि कई बच्चे आते मेरे पास, डर जाते हैं। There is nothing to be scared about diabetes. उसको हम अगर कंट्रोल में रखेंगे तो कोई भी इंसान नॉर्मल ज़िंदगी व्यतीत कर सकता है। Diabetes में क्या फूड रिस्ट्रिक्शंस है, क्या करना चाहिए? अभी ऑफकोर्स ये मैं जनरल टिप्स दे रही हूँ क्योंकि हर एक को हम कस्टमाइज प्लान्स देते हैं। क्यों? एक वजह ये है कि अगर एक पेशेंट जिसका शुगर लेवल 120 है वर्सेस एक पेशेंट जिसका शुगर लेवल 260 है, हम सेम डाइट तो बिल्कुल नहीं दे सकते। Also diet changes according to age, height, Sedentary lifestyle lifestyle moderate lifestyle है work timings and so many other factors like even if other health disorders are there like a hypertension or a you know obesity or a acidity or whatever. अभी शुगर पेशेंट्स को क्या करना चाहिए खाने में, पहले हम उस पर टच करेंगे। शुगर पेशेंट्स को जैसे बाय एंड लार्ज फ्रूट्स में सब फ्रूट्स अलाउड नहीं है, जैसे पपीता, एप्पल, अनार वो ओके है, लेकिन हाई फ्रक्टोज लेवल्स फ्रूट्स जिसमें शुगर का मात्रा ज़्यादा है, जैसे स्पेशली केले, सीताफल, ग्रेप्स, मैंगो, ये एडवाइजेबल नहीं है एक डायबिटिक के लिए। दूसरी बात ये कि कितना फ्रूट खाना चाहिए, आइडियली वन फ्रूट अ डे ठीक है। हम, मैं मेरे पेशेंट्स को जूस नहीं रेकमेंड करती हूँ क्योंकि एक जूस बनाने के लिए एटलीस्ट दो तीन फल चाहिए और एक फल काफ़ी है एक दिन के लिए। और उसमें जैसे हम फ्रूट जूस बनाएंगे तो फाइबर भी चला जाएगा, फाइबर भी बहुत इंपॉर्टेंट है एक डायबिटिक के लिए। तो आई वुड रादर कि वो जूस नहीं पी के फ्रूट खाएं। दूसरी बात, जब हम वेजिटेबल्स पे आते हैं, जो भी ज़मीन पे नी, के नीचे है, जैसे आलू है, शकरकंद है, जो भी रूट वेजिटेबल्स है, बीट रूट है, उसको कम मात्रा में लेना चाहिए। ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं खा सकते हैं, बट कम मात्रा में यूज़ करना चाहिए, और वो भी शुगर ईडन के बेसिस पे। आइडियली एक डायबिटिक को क्या करना चाहिए, छोटे छोटे फूड, यू नो, दो दो घंटे के गैप में कुछ ना कुछ खाना चाहिए जो हेल्दी हो, जो डाइटिशियन या डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर रहा है। क्योंकि एक बार आप लोग को एक समझ आ गया, क्या एक ट्रेनिंग आ गया कि क्या कैसे हैंडल करना है शुगर्स को, उसके बाद आपको किसी का भी ज़रूरत रियली नहीं पड़ेगा ना। काफ़ी पेशेंट्स जो डायबिटिक है वो बीपी के शिकायत भी करते हैं, तो हम दोनों को साथ-साथ लेते हुए चलते हैं। जैसे सॉल्ट रिस्ट्रिक्शंस भी जितना लेना है वो, बट काफ़ी फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं उसमें, उसके क्रिएटिनिन लेवल्स, उसके यूरिक, यूरिया लेवल्स वगैरह वगैरह। So in a in short, tubers जो भी ज़मीन के नीचे हैं कम लेने चाहिए। जो वेजिटेबल्स में, जिस सब्जियों में पानी ज़्यादा हो, जैसे कद्दू हो, तुरई हो, पालक हो, मशरूम हो, अपना खुद का पानी छोड़ता है, that is automatically low in fats. So diabetics को आइडियली अगर एक बराबर लाइफस्टाइल फॉलो करना है, एक हेल्दी डाइट लेना है, एक हेल्दी एक्सरसाइज रेजिमेंट फॉलो करना है, और स्लीप भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि स्ट्रेस एक अलग कैटेगरी का डायबिटीज़ पिकअप हो रहा है आजकल। स्ट्रेस डायबिटीज़ तो काफ़ी लोगों को हो रहा है। अभी मैं आ रही थी, मैं बात कर रही थी आपके साथ, चाव, एक साउथ इंडियन को अगर मैंने कहा कि चावल बिल्कुल नहीं खाओ, वो संभव ही नहीं है। सो, हम क्या बोलेंगे कि आप चावल कुकर में मत बनाइए, आप ज़्यादा पानी डाल के ड्रेनिंग मेथड यूज़ करिए। ड्रेनिंग मेथड मतलब तेलुगु में जैसे बोलते हैं वांचाला, पानी को निकालना है, क्योंकि वो पानी जो अब्जॉर्ब होता है वो ही स्टार्च बनता है बॉडी में और शुगर बढ़ाता है। तो ऐसा नहीं कि एक पेशेंट कभी चावल नहीं खा सकता है, बट उसको पूरा डाइट को बैलेंस करना चाहिए। तो अच्छे ऑप्शंस क्या है, गेहूं का रोटी खाने से मिलेट्स आजकल बहुत फेमस हो गए हैं, कोई भी काफ़ी सारे मिलेट्स अवेलेबल हैं मार्केट में, foxtail millet, proso millet, barnyard millet, kodo millet. तो आपकी इच्छा पे आप कोई भी मिलेट यूज़ करते, यू कैन यूज़ जवारी की रोटी, यू कैन यूज़ गेहूं का रोटी। सो आजकल ऑप्शंस बहुत है, जवार का दलिया या एंड गेहूं का दलिया, सो मेनी ऑप्शंस। सो ये आप आपके डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। uh, दूसरी बात ये हमको काफ़ी बच्चे पूछते हैं, अभी आजकल पहले पहले तो हम देखते थे या तो बिलो चालीस के हैं डायबिटिक्स या अबव चालीस के, दो ही कैटेगरी होता था। बट आजकल तो सब लोग एक पायनियर हैं, हर फैमिली में एक डायबिटिक तो हो ही रहा है। तो इसलिए मैं आजकल किसी को पूछती भी नहीं हूँ इसका हिस्ट्री। कुछ कुछ छोटे बच्चे आते हैं हमारे पास, टेन इयर्स, ट्वेल्व इयर्स डायबिटिक है या ट्वेंटी इयर्स जो भी है, वो पूछते हैं हमको कि मैडम हम बोनवीटा बूस्ट ले सकते हैं क्या? आई I mean mean, लेकिन मैं नहीं बोलूँगी नहीं, नहीं ले सकते। आजकल बहुत ऑप्शंस आ गए हैं डायबिटिक्स के लिए भी, डायबिटिक फ्रेंडली भी चॉकलेट पाउडर्स आ रहे हैं, कोको पाउडर्स आ रहे हैं, ऑप्शंस हैं। पहले नहीं था हमारे टाइम पे, बट आजकल ऑप्शंस बहुत है बच्चों के लिए भी, बड़ों के लिए भी। हाँ, एक और क्वेश्चन जो बार बार पेशेंट्स हमारे पास जो मुझे यू नो पूछते हैं कि मैडम डायबिटीज़ इंटरमिटेंट फास्टिंग कर सकते हैं क्या, कीटो डाइट्स कर सकते हैं क्या, बिकॉज ये बहुत इन थिंग ट्रेंडिंग थिंग्स है आजकल। ऐसा नहीं कि इंटरमिटेंट फास्टिंग नहीं कर सकते, बट इंटरमिटेंट फास्टिंग काफ़ी चीज़ों को मद्देनज़र प्लान करना चाहिए, या उन पेशेंट का एज। अभी एक फिफ्टी ईयर ओल्ड को मैं नहीं मैं नहीं समझती कि इंटरमिटेंट फास्टिंग सूटेबल है, लेकिन एक ट्वेंटी फाइव ईयर को, को डेफिनेटली सूटेबल है। सो, क्योंकि हर एक का बॉडी का मेटाबॉलिज्म भी अलग है, सो, वो सब हिस्ट्री लेके अगर हमको रेलेवेंट लगता है और फीजिबल लगता है तो हम ओके बोलते हैं। But by and large even the old school of thought, जैसे पुराने ज़माने में हम लोग प्रिस्क्राइब करते थे, उसी से काम चल रहा है और आगे भी चलेगा। एक और बात जो हमारे से काफ़ी लोग पूछते हैं कि मैडम शुगर का सब्सटीट्यूट क्या है, हमको मीठा खाने का बहुत शौक़ है। आजकल ऑफकोर्स इतने प्लांट डेरिवेटिव्स आ गए स्वीटनर्स के, स्टीविया, मॉन्क फ्रूट, मैं तो समझती हूँ, देखिए कोई भी जैसा नेचुरल स्वीटनर यूज़ करो, जैसे शहद हो, गुड़ हो या एनी ऑफ दीज, अगर सही मात्रा में यूज़ करें थोड़ा, it is not harmful to anyone. और मेरा ख्याल तो एक्चुअली ये है कि जो पुराने ज़माने में गुड़ और शहद का इस्तेमाल होता है वो सबसे बेस्ट है मेरे हिसाब से। तो आई वुड, मैं इसका एक ही तात्पर्य या एक कंक्लूजन देना चाह रही हूँ कि कोई भी डायबिटिक को कि मुझे डायबिटीज़ है, मैं बीमार हूँ, अव्वल तो वो सोचना नहीं चाहिए, क्योंकि वो एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है जो एब्सोल्युटली कंट्रोलेबल है और आसानी से मैनेज हो सकता है। लेकिन आपको बराबर तीन चार चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। एक, करेक्ट डाइट, आपका एक्सरसाइज, स्लीप, नींद बहुत इंपॉर्टेंट है, और सप्लीमेंटेशन, क्योंकि हर ये सब जो भी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स है सब सर्कुलेशन पे आधारित है और आज का आजकल सबका vitamin D three B twelve low है, तो उसका सप्लीमेंटेशन लेके सर्कुलेशन बढ़ाने से, एक्सरसाइज करने से, स्ट्रेस मैनेजमेंट करने से। स्ट्रेस मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं? चाहे आपको म्यूज़िक अच्छा लगे, मेडिटेशन कर सकते हैं, किसी किन किन को एक्सरसाइज करने से stress free, stress buster feel होता है, तो जो आपको सूट करे और जो आपको अच्छा लगे वो आप कीजिए। Live happy, stay healthy, God bless.